पत्रकारों पर एफआईआर का फिर खेल शुरू हो गया है। इस बार यूपी में दो ब्राह्मण समाज के पत्रकार, अभिषेक उपाध्याय जो टेलीविज़न के पत्रकार हैं और ममता त्रिपाठी, उन दोनों पर एफआईआर हुआ है। कुछ वाजिब सवाल उठाए गए थे जिसके बाद उन पर एफआईआर हुआ है। ये बड़ी खबर है जो आपको बताऊंगा। हरियाणा में किसकी सरकार बनेगी? क्या सही में कांग्रेस जीत रही है या कांग्रेस हार जाएगी? क्या पूरा खेल फंस गया और किस तरह से पहले ओबीसी नाराज थे, अब दलित समाज के लोग नाराज हैं। कुमारी शैलजा का अपमान भारी पड़ रहा है। कांग्रेस अध्यक्ष उदय भान अपने दामाद तक को टिकट नहीं दिलवा पाए। क्या हरियाणा में ओबीसी के बाद दलित कांग्रेस से अलग हो रहे हैं? क्या है इसकी सच्चाई? और चंद्रशेखर आज़ाद और आकाश आनंद की रैली ने किस तरह से बहुजनों को एकजुट कर दिया है? अरविंद केजरीवाल भी मैदान में है, तो क्या हरियाणा में कांग्रेस की सरकार, बीजेपी की सरकार या मिलीजुली सरकार? ये भी इस वीडियो में बताऊंगा जो बहुत ज़रूरी है। और लड्डू पर राजनीति, तिरुपति बालाजी के मंदिर वाले लड्डू की जो खबर है वो सिर्फ चर्बी का मामला है, आस्था का मामला है, इसमें भी राजनीति है। वो तमाम बड़ी खबरें जो सोशल मीडिया पर वायरल है और जो आपका, जिसके पीछे की सच्चाई आपको जानना ज़रूरी है। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. तो सबसे पहले आपको ले चलते हैं लड्डू वाली राजनीति की। तिरुपति बालाजी में लड्डू पर अब राजनीति हो रही है। चंद्रबाबू नायडू वहां सरकार में हैं, सत्ता में हैं, मुख्यमंत्री हैं और चंद्रबाबू नायडू के 16 एमपी से सरकार चल रही है। किसकी? बीजेपी की। अभी सुप्रिया श्रीनेत जो कांग्रेस की प्रवक्ता, उन्होंने एक ट्वीट किया कि किस तरह से टीवी नेटीन जो एक न्यूज़ चैनल है, यूट्यूब है, उसने किस तरह से थंबनेल लगा रखा था कि इसके लिए कांग्रेस जिम्मेदार है। सुप्रिया ने संपादक से बात की, संपादक ने बाद में थंबनेल हटाया। सुप्रिया का कहना था कि जिस दौरान, जिस सरकार के दौरान ये पूरी घटना हुई है, दरअसल जगन मोहन रेड्डी, जगन मोहन रेड्डी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ कई तस्वीरें आपको मिलेंगी। जब जगन मोहन रेड्डी सत्ता में थे, आंध्र प्रदेश के सीएम थे, तो संसद में हर बिल का वो समर्थन करते थे और वो गठबंधन में तो नहीं थे, लेकिन गठबंधन से ज़्यादा वफादार थे बीजेपी के साथ। सुप्रिया श्रीनेत का कहना है कि अखबार वाले ये खबर नहीं चला रहे हैं कि जगन मोहन रेड्डी किसके संपर्क में थे। आपको बता दूं कि जगन मोहन रेड्डी के पिता कांग्रेस के नेता थे, मुख्यमंत्री थे, हेलीकॉप्टर क्रैश में उनका निधन हुआ। उसके बाद जो राजनीतिक घटनाक्रम हुई उसमें उनको मुख्यमंत्री नहीं बताया, बनाया गया। सोनिया गांधी के परिवार से वो दूर हुए और बाद में कांग्रेस की सत्ता छीन ली और पैदल मार्च करके उन्होंने पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई। उसके बाद उस सत्ता के दौरान कांग्रेस पर कम और चंद्रबाबू नायडू के परिवार पर ज़्यादा आफत टूटा। उस जब सत्ता में थे जगन मोहन रेड्डी, तब जैसे नवीन पटनायक और जगन मोहन रेड्डी ये दोनों गठबंधन में न रहकर बीजेपी के साथ थे।
अब दोनों सत्ता से बाहर हैं। तो ये बात सुप्रिया श्रीनेत की सही है कि उस समय बीजेपी से उनकी दोस्ती ज़्यादा कारगर थी और अब जैसे ही बीजेपी ने भांप लिया कि वहाँ हालात ठीक नहीं है, बीजेपी चंद्रबाबू नायडू के साथ है और चंद्रबाबू नायडू ने इसकी अब जांच करवाई है और लड्डू में चर्बी, अमूल ने कहा है कि हमने कभी घी सप्लाई ही नहीं किया। लेकिन सबसे बड़ा लोग सवाल पूछ रहे हैं कि सोचिए इस देश में नकली तेल, खाद्य पदार्थ नकली, कौन लोग बिजनेस में है, किन लोगों का बिजनेस पर दबदबा है? किसान तो नहीं मिला के भेजता होगा सरसों में नकली, मूंगफली में नकली, सनफ्लावर में नकली। सोचिए हम सब लोग मौत की तरफ बढ़ रहे हैं, रोज नकली घी, नकली तेल खा रहे हैं। इस देश में एक बड़ी नीति बननी चाहिए नकली घी और नकली तेल के खिलाफ। ये सबसे बड़ी ज़रूरी बात है जो मैं आपसे करना चाह रहा हूँ। मंदिर में मिलावट आस्था का सवाल है, लेकिन सवाल है कि जो सेहत में जो मिलावट हो रही है, आपको जो नकली घी, नकली दूध, नकली तेल, नकली मिठाई, ये सब जो परोसा जा रहा है, क्या सरकार की जिम्मेदारी नहीं है? जब आप पूरा पैसा दे रहे हैं तो स्वास्थ्य खाने की जिम्मेदारी आप पूरी दुनिया में जो कंट्रोल है, जो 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 उपभोक्ता मंत्रालय है, जो खाने पीने के जो डिपार्टमेंट्स बने हुए हैं, सवाल है कि जो लोग मंदिर में जब इस तरह की गड़बड़ियाँ हो सकती है तो सोचिए आम जनजीवन में क्या होता होगा। तो ये इस पर भी सोचिए। और एक और खबर मैं जोड़ दूं, इस देश में हाईवे टूटने का रिकॉर्ड लगातार बनता जा रहा है। नितिन गडकरी को सबसे सफल मंत्री बताया जाता है, लेकिन उनके काम की चर्चा तो होती है। एक कश्यप हैं, बिहार में पत्रकार हैं, उनको सिर्फ बिहार में हाईवे दिखता है, वो भी बिहार सरकार वाला। बिहार में पुल गिरता है तो चर्चा होती है। सोचिए पुणे में ट्रक धंस गया, लगातार कोई कह रहा है 960 करोड़ का हाईवे बन रहा था महाराष्ट्र और एमपी को जोड़ने वाला, वो साउंड प्रूफ था, वो दरक गया, बंद करना पड़ा। तो एक एक हज़ार, दो दो हज़ार करोड़ के रोड बन रहे हैं और वो गड़बड़ियाँ हो रही है। इस पर भी, ये भी एक तरह का बड़ा मिलावट है, इस पर भी बात होनी चाहिए। अब बात यूपी में, ये अभिषेक उपाध्याय हैं, ममता त्रिपाठी हैं, इनके खिलाफ एफआईआर दर्ज किया गया है। कहा जा रहा है, जो एफआईआर है उसमें कहा जा रहा है कि इन्होंने, इन दोनों ने पोस्टिंग को लेकर सवाल उठाए थे कि क्या एक जाति विशेष की पोस्टिंग हो रही, जिसके बाद एफआईआर हुआ है। सोचिए यही कोई गैर सवर्ण दल होता, गैर सवर्ण सरकार होती, बीजेपी के अलावा कोई सरकार होती और इस तरह से पत्रकारों पर एफआईआर होता तो सारे पत्रकार एकजुट होते, टीवी अखबार। लेकिन सोचिए विचारधारा इतनी बड़ी चीज़ है कि पत्रकार बिरादरी भी अपने सवर्ण पत्रकार का साथ छोड़ रहा है, कोई टीवी अखबार में इसका विरोध नहीं है। सोचिए मान्यवर कांशीराम साहब और आशुतोष के बीच एक विवाद हुआ था, उसके बाद पूरा सवर्ण मीडिया मान्यवर कांशीराम साहब के खिलाफ धरने पर उतर गया था, पूरा मीडिया।
उस समय बाद में सुरेंद्र प्रताप सिंह ने इसको भांपा कि ये तो जातिवादी लोगों का गिरोह बन गया है। लेकिन आज पत्रकारों पर जब एफआईआर हुआ है तो टीवी अखबार चुप है, मौन है। खैर सोचिए, इस तरह से जब थोड़ी सी पत्रकारिता हुई तो आ, आ, लेकिन छप्पन एसडीएम वाले खबर को लेकर कोई बात नहीं है। अब आपको ले चलते हैं सीधे हरियाणा। कहाँ वन नेशन वन इलेक्शन की बात हो रही थी, अब खबर आ रही है कि चार राज्यों में चुनाव आयोग चुनाव नहीं करवा पाई। झारखंड, महाराष्ट्र में भी एक साथ चुनाव होना था। चलिए जम्मू कश्मीर और हरियाणा में ही चुनाव हो रहा। हरियाणा में खबर है कुमारी सैलजा ने अपने आप को कांग्रेस से अलग थलग कर लिया है, वो सक्रिय नहीं है। उसके बाद उदय भान जो कांग्रेस के अध्यक्ष हैं, उन्होंने अपने दामाद तक को टिकट नहीं दिलवा पाया, उनको अपना टिकट मिला है, मतलब पूरा वर्चस्व हुड्डा फैमिली का है। दिलीप मंडल लगातार मिर्चपुर कांड को याद कर रहे हैं और लारा के मारे जाने की खबरें भी वो अब लिखा रहे हैं। तो ये तो तय है कि हुड्डा के मुख्यमंत्री रहते हुए जातीय उत्पीड़न अपने शबाब पर था। और जिस तरह से हरियाणा में कुमारी सैलजा का अपमान हो रहा है, उसके बाद आकाश आनंद ने मोर्चा खोल दिया है, चंद्रशेखर वहां पर हैं और इससे साफ है कि वहां मिलीजुली सरकार की संभावना बन रही है। अरविंद केजरीवाल को इन वक्त पर जमानत, सोचिए नामांकन खा गठबंधन की कहाँ बात हो रही थी कांग्रेस और आम आदमी पार्टी में, गठबंधन नहीं हुई। नामांकन के ठीक बाद अरविंद केजरीवाल की जमानत, वो चुनाव प्रचार में भी उतर गए। इसका मतलब है कि खेल गहरा है, साजिश गहरी है। और एक बात तो तय है कि कांग्रेस का जो ईगो है, मैं फिर कह रहा हूं, मैंने कहा था जब तीन राज्य कांग्रेस हारी थी, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, तब कांग्रेस ने इंडिया गठबंधन बनाने के लिए मजबूर हुआ था। लेकिन जैसे उसके सौ सीट आ गए, उसके लिए अब फिर से सवर्ण नेता प्रायोरिटी पर आ गए, S C S T O B C पीछे छूट गया, संविधान, जाति जनगणना पीछे छूट गया। हरियाणा के चुनाव में अगर कांग्रेस नहीं जीतती है तो फिर वो S C S T O B C के मुद्दे पर आएगी। और मुझे लगता है कि हरियाणा में कांग्रेस से ओबीसी पहले ही दूर है, अब एससी समाज इस बार दूर हो गया जिस तरह के हालात बने हैं। तो सवाल है कि वोट कौन देगा। आदेश रावल जो कांग्रेस के बड़े करीबी पत्रकारों में से, उन्होंने कहा है कि 90 सीट वाली हरियाणा में कांग्रेस 40 पर भी सिमटती हुई नहीं दिख रही, 40 से भी नीचे जाती हुई दिख रही है। आकाश आनंद ने भी मोर्चा खोला, वहाँ बीएसपी का इनेलो से गठबंधन है, चंद्रशेखर आजाद का दुष्यंत चौटाला से गठबंधन। दुष्यंत चौटाला तो हो सकता है ना कुछ करे, लेकिन इनेलो और कांग्रेस की जो बसपा का जो गठबंधन है वो बड़ी सेंधमारी कर सकते हैं अरविंद केजरीवाल। तो आपकी क्या राय है? मेरी राय में हरियाणा में मिली जुली सरकार बनती हुई दिख रही है और मान्यवर साहब ने कहा है कि मिली जुली सरकार जनता के लिए ज़्यादा अच्छी बात है। तो ये बड़ी खबर है जो मैं आपको बता रहा हूँ। और अब आपको ले चलते हैं बामसेफ के राष्ट्रीय अधिवेशन में। बामसेफ का राष्ट्रीय अधिवेशन पाँच दिन का इस बार 23 सितंबर से 27 सितंबर तक तथागत बुद्ध की जन्मस्थली जो अब नेपाल में है, पहले भारत का हिस्सा था, लुम्बिनी में हो रहा है।
सोचिए, तथागत बुद्ध की जन्मस्थली लुम्बिनी में सम्राट अशोक के दौर में पहले सोचिए तो लुम्बिनी में तथागत बुद्ध जो अब नेपाल में है, वहाँ पर तथागत बुद्ध के जन्मस्थली पर बामसेफ का पाँच दिनों का राष्ट्रीय अधिवेशन हो रहा है। तो ये आज की वो तमाम बड़ी खबरें थी जो सोशल मीडिया पर वायरल है और इसलिए मैं कह रहा हूँ सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujanmedia. क्या ये ज़रूरी खबरें आपके लिए ज़रूरी थी कि नहीं? और कुछ तस्वीरें देखते जाइए। आकाश आनंद ने आज जिस तरह से रैली की है हरियाणा में, जिस तरह से भीड़ जुटी है वो शानदार है। और नारायणा गुरु, National Dastak की कोशिश होती है महापुरुषों को नमन किया जाए। भारत के महान संत, समाज सुधारक, मानवतावादी परम पूज्य नारायणा गुरु को लेकर आज लोग याद कर रहे हैं। तो ये सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा वायरल खबर है और सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujanmedia है। आपकी क्या प्रतिक्रिया, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।